सोनिपत के हलवाई हट्टा में चिटाना माता में मूर्ती को लेकर विवाद खड़ा हो गया है और सोनिपत शहर के निवासियों और चिटाना गाउं के वासियों के बीच विवाद पैदा हो गया है ग्रामीनों न दावा किया है कि करीब 400 साल पहले जोहड की खुदाई करते वक्त माता की मूर्ती प्रकट हुई थी और मूर्ती नवरात्रों में गाउचिटाना में आती थी और बाकी के समय उसे सोनीपत मंदिर में रखा जाता था ग्रामीनों ने सीधे तोर पर कहा कि माता की मूर्ती को अब सोनीपत नहीं जाने दिया जाएगा उनका कहना है कि पहले हमारे पास जगा नहीं थी इसलिए सोनीपत ले जाया जाता था अब हमारे पास मंदिर है इसलिए हम मा की मूर्ती को यहां से कहीं भी नहीं जाने देंगे विबाद बढ़ता गया और अब मामला पुलिस तक पहुँच चुका है और पुलिस पूरे मामले की चांच कर रही है